जितने भी लोग इस टाइम मेरे साथ जुड़े हैं, सबका स्वागत है आप सबका, भाइयों बहनों का। हमारी कोशिश होती है जो लोग नहीं जा सकते, जिनके ड्रीम हैं, वो ड्रीम कैसे पूरे करेंगे, उनको उससे रिलेटेड चीज़ें बताई जाए। पिछले 16 साल का इतिहास है हमारा। आप भी कोई काम करते हैं, उसकी कोई हिस्ट्री होगी। आपके माँ बाप, दादा दादी ने के घर में किसी ने कोई काम शुरू किया होगा। आज वीज़ा का बिजनेस करते हुए हमें 16 साल हो चुके हैं। आज तक हज़ारों बच्चों को गाइड करा कैसे वो अपना बेह-, जीवन बेहतर बना सकते हैं। सब लोग कामयाब नहीं होते बाहर जाके, बट हाँ, जो लोगों ने संघर्ष की ज़िंदगी देखी होती है, जो लोगों ने मेहनत मजदूरी की होती है, वो लोग कामयाब हो जाते हैं अक्सर। जो ये लोग सोच के जाते हैं कि बाहर जाके ज़िंदगी आसान होगी, को बताना चाहूँगा ज़िंदगी बहुत ज़्यादा ख़राब होती है बाहर जाके, क्योंकि यहाँ पे आपका माँ बाप, भाई बहन, आपके पास घर है, आपके पास समाज है जो आपको सपोर्ट कर रहा है। जब आप विदेश में जाते हैं वहाँ पे कोई नहीं होता आपका। आपको आपके अंदर के इंसान के साथ ही रहना पड़ता है। आप खुद ही रोते हो, खुद ही चुप कर जाते हो, आपको खुद को संभालना पड़ता है। बहुत खतरनाक होते हैं पहले 2-4 महीने जब कोई इंसान विदेश में रोजगार के लिए निकलता है। घर बार नहीं होता, किराए का कमरा होता है, एक कमरे में 4-4 5-5 जने रह रहे होते हैं। जैसे जैसे संघर्ष करने की आदत पड़ती है, 2 4 5 6 महीने में गाड़ी पटरी पे आ जाती है। मेरा काम आपको भेजने का है, मैं मंजिल नहीं हूं, मैं सिर्फ रास्ता दिखाने वाला आदमी हूं। आपके शरीर में जान है, आप ठंड में रह सकते हैं, आपका कोई भाई बहन है आगे सपोर्ट करने वाला, कोई दोस्त, फिर ये पंगा लेना। यदि आप भार उठा सकते हैं, आप मेहनत कर सकते हैं, तो जीवन में कुछ भी हासिल कर सकते हैं।
जो लोग जिनकी पचास हजार लाख रुपया तनख्वाह है, ऑफिसर लेवल पे काम करते हैं, उनके लिए बहुत खतरनाक होता है आके मजदूरी करना। कोई ऑस्ट्रेलिया जाना चाहता है, कोई कनाडा जाना चाहता है, किसी को यूएस में जाना है, किसी को यूरोप में जाना है। हर किसी के अलग अलग सपने हैं, अलग अलग ख्वाहिशें हैं। आज ये वेबिनार उन लोगों के लिए है जिनकी जरूरत है बाहर जाना, जिनकी ख्वाहिश है। मैं शायद आपकी ख्वाहिश पूरी नहीं कर पाऊंगा, मैं माफी चाहूंगा यदि आप ये सोच के आए थे कि मैं आपकी ख्वाहिशें पूरी करूंगा, ये मेरे बस में नहीं है। ये एक संघर्ष की जिंदगी है, आपकी जरूरत पूरी जरूर हो जाएगी अगर आप हमारे साथ जुड़ेंगे। हम कभी किसी को झूठ बोल के नहीं भेजते। जिंदगी एक संघर्ष है। जो लोग संघर्ष करके जीते हैं उनका नाम होता है, वो कहीं ना कहीं पहुंच जाते हैं। नहीं तो दस से छह बजे की नौकरी करने वाले लोगों को जानते हैं आप, जो सुबह घर से डिब्बा रोटी का पैक करा के निकलते हैं, शाम को वही डिब्बा लहराता हुआ घर पे वापस आता है। किसी रिश्तेदार भाई बहन की शादी पे जाना हो, ब्याह पे जाना हो, किसी हॉस्पिटल में खर्चा हो, फिर वो लोगों से पैसे मांगते फिरते हैं। ये रात जागने के लिए नहीं होती। कुछ लोग जागते हैं, कुछ लोग सोते हैं। जब तक आपके सपने जिंदा हैं आपको सोना नहीं है। उस दिन सोइएगा जब कुछ बन जाएंगे। किसी को मंजिल पच्चीस साल में मिल जाती है, किसी को पैंतालीस साल में भी नहीं मिलती। फर्क पता क्या होता है? लोग रास्ते में ही दम तोड़ जाते हैं, रिस्क नहीं लेते। जो आदमी रिस्क नहीं लेता कुछ नहीं बनता उसका, खत्म हो जाता है वो, उसकी कोई पहचान नहीं होती। अक्सर जब भी बुरा वक्त आता है वो अपने भाई बहनों के पास, रिश्तेदारों के पास, पड़ोसियों के पास, जानने वालों के पास भागता है, भैया मेरी मदद कर दो। उसको रिग्रेट रहता है कि भगवान भी मेरी नहीं सुनते, मेरी कोई मदद नहीं करता। दोस्त, इस दुनिया में कोई नहीं मदद करता किसी की। तुम्हारी मदद एक ही इंसान कर सकता है पूरी दुनिया में, और वो तुम खुद हो। आपको जीतने के लिए ना खेलना पड़ेगा, खेलना पड़ेगा दोस्त। मैं खिलाऊंगा, मैं खिलाऊंगा आपको यदि आपके हाथों में जान है, सपने बड़े हैं, गारंटी लूंगा आप कामयाब हो जाएंगे। यदि सुबह चार बजे उठ सकते हैं, बर्फ में काम कर सकते हैं, चाहते हैं जिंदगी में आपका नाम हो, आइए आपकी संघर्ष की जिंदगी शुरू कराता हूं।
मेरा नाम Vinay Hari है। मैं छोटे से शहर में पैदा हुआ था, एक मिडिल क्लास फैमिली में। बहुत संघर्ष किए ज़िंदगी में, बहुत काम करे, कामयाबी नहीं मिली। एक दिन किसी जानने वाले ने रास्ता दिखा दिया कि भैया देखो ये रास्ता जाता है, ये कुछ लोग विदेश जाते हैं, जो इनको भेजता है ना उनको कुछ ना कुछ मिल जाता है। 24 दिसंबर 2008 को मैंने पहली बार किसी को बाहर जाने के लिए गाइड करा था और मुझे गर्व है कि आज वो गिनती दस हजार से ज़्यादा हो चुकी है। 10 से पंद्रह हजार के बीच में लोग हैं जिनको हम भेज चुके हैं। जिंदगियां बनाई हैं लोगों की, सपने पूरे हुए हैं। आपका भी सपना पूरा करने की कोशिश करूंगा। मेरे सपने आपसे जुड़े हुए हैं। हमारे घर पे जो रोटी बनती है वो हमें हमारे भगवान देते हैं और हमारे भगवान आप लोग हो, चाहने वाले हो, देखने वाले हो, सुनने वाले हो, समझने वाले हो। आप हमारे भगवान हो जो हमें रोटी देते हो, इसलिए आपको नमस्कार। कोशिश की है आज तक कि कोई नाराज ना हो, किसी का पैसा खराब ना हो, जो समझ आता है वो करते हैं। ये वेबिनार SX1 Visa के लिए रखा गया है। ए सिक्स वन। बहुत सारे लोगों ने पिछले दो महीने में हमारी नकल करनी शुरू कर दी। जो लोग अपने आप को किंग कहते थे कि हम तो राजे हैं, हम तो मशीनें हैं वीजा की, आज वो भी लोग लाइन में लगा के खड़े हैं, हम भी करेंगे SX1 Visa। किसी को बोलिएगा कोई आपको वीजा दिखाए, मैं दिखाऊंगा, मेरे पास आइएगा पहले, पहले मैं वीजा दिखाऊंगा, फिर आपसे बातचीत शुरू करूंगा। क्या होता है शॉर्ट टर्म study visa? ये एक तरह का स्टूडेंट विजिटर वीजा होता है। समझाने की कोशिश करूंगा, समझिएगा। शिकायतें बहुत होंगी आपके पास, हम फोन नहीं उठाते, आपको अप्लाई नहीं कराते। किसी कॉलेज की 500 डॉलर फीस होती है, किसी की 1000 होती है, किसी की 5000 डॉलर होती है। तो कंप्लेंट करते हैं, किसी वीडियो में आप कहते हैं 1500 डॉलर फीस है, किसी वीडियो में आप कहते हैं 4000 डॉलर फीस है, किसी में 4 लाख की बात होती है, किसी में 5 लाख की बात होती है। मुझे शौक है डिजिटल मीडिया का, मेरा पेट नहीं भरता, मुझे नींद नहीं आती जब तक मैं लोगों के साथ सोशल मीडिया पर बातें ना कर लूं।
हजारों की तादाद में मेरे वीडियो होंगे, मैं भी भूल जाता हूं कि कब कौन से वीडियो में मैंने क्या बोला होगा, क्योंकि कुछ तैयारी करके नहीं बोलते। कम से कम किसी कॉलेज की फीस हमने पंद्रह सौ डॉलर पे करी है आज तक। ज़्यादा से ज़्यादा तो जितनी फीस देनी, देना चाहे उतनी फीस होती है। बहुत सारे गरीब लोगों को फ्री भी भेजा है। अगर तुम्हारे पास पैसे नहीं है ना, मैं फ्री में भेजने की ताकत रखता हूँ। मेरे भगवान ने मुझे इतनी शक्ति दी है, मैं तुम्हें फ्री भेज सकता हूँ। मत देना कोई भी पैसा, समझ लेना हमारे से। हमारे ऑफिस आ जाना, हमें अपने कागज दिखा देना, मेरे टीम मेंबर को बोल देना कि सर हमारे पास एक भी पैसा नहीं है, जितने भी पैसे आपको चाहिए हमारे साथ लिख लो, हम छः महीने बाद दे देंगे। मैं आपके साथ छः महीने का उधार कर लूंगा। आप जाइए कनाडा में SX1 Visa पर, मेरी रकम मुझे छः महीने बाद दे देना जाके, अगर तुम जिंदगी में कुछ बन जाओगे। नहीं बनोगे मत देना। मुझे अपने भगवान पर यकीन है, पैसों के कारण किसी को नहीं रहने देंगे। समझिए ये वीजा किसको मिलता है। यदि आप शादीशुदा हैं, आपकी उम्र तीस पैंतीस साल है, आप पिछले पांच साल से कोई नौकरी करते हैं, नौकरी में तनख्वाह आपके अकाउंट में आती है, तो ये वीजा रिफ्यूज नहीं होने वाला, ये लगने वाला है। लॉटरी डालिए, जरूर डालिए। जिंदगी में रिग्रेट नहीं रहेगा कि मुझे मौका मिला था। एक दिन रात को दस बजे मैं फेसबुक पे एक लाइव देख रहा था, जिसमें से किसी ने बोला था कि भाई पैसे छह महीने बाद दे देना, फिर भी मैंने अप्लाई नहीं करा। आओ दोस्त, मैं लॉटरी डलवाऊंगा तुम्हारी, मेरे पैसों से लॉटरी डाल लो, निकल जाएगी, मुझे मेरा हिस्सा दे देना। यदि तुम शादीशुदा हो, तुमने बैचलर डिग्री कर रखी है, तुम्हारी सैलरी पिछले पांच साल से अकाउंट में आती है, ये वीजा रिफ्यूज नहीं होगा तुम्हारा। इसे शॉर्ट टर्म Study Visa कहते हैं। आप अनपढ़ हो, खेतों में काम करते हो, चौबीस साल उम्र है, अपना टाइम खराब मत करो, जाके कहीं पे नौकरी पे लगो, कोई काम धंधा सीख लो, तुम्हारा वीजा नहीं लगना। आप लोग छोटा सा बिजनेस करते हैं, पांच लाख की नील की आईटीआर भरते हैं, मत अपना समय खराब करना, हम वीजा नहीं लगवा पाएंगे। सिर्फ उन लोगों के लिए है जो मध्यम वर्गीय परिवारों से बिलोंग करते हैं, जिनकी तनख्वाह अकाउंट में आती है। भले ही कोई इलेक्ट्रिशियन है, कारपेंटर है, प्लम्बर है, ड्राइवर है, अगर चार पाँच साल से आप रेगुलर किसी पे रोल पे हैं, ऐसे लोगों के वीज़ा नामंजूर नहीं होते। ये एक स्पॉन्सर्ड वीज़ा होता है, जहाँ पे आपको कनेडियन इंस्टीट्यूट, कनेडियन सरकार से मान्यता प्राप्त एक शिक्षा संस्थान आपको स्पॉन्सरशिप भेजता है। यहाँ आपका सगा भाई बहन भी स्पॉन्सरशिप भेजने से पहले दस बार सोचता है कि मैं भेजूं या ना भेजूं, या आके यहाँ पे गायब हो गया, कल को मुझे ना उठा ले पुलिस। मैं मंगाऊंगा आपकी स्पॉन्सरशिप, आपका स्पॉन्सर मैं हूं, आप मेरे ग्राहक हैं, आपसे मुझे रोटी मिलनी है। So I am committed to my clients. यदि आपने बैचलर डिग्री कर रखी है, यदि आपके खाते में सैलरी आती है, आओ मैं लॉटरी डलवाता हूं। कितने दिन में निकलेगी? हर तीन हफ्ते बाद निकलती है। बीस से पच्चीस दिन में ये वीजा आ जाता है या रिफ्यूज हो जाता है। क्या होगा? ज्यादा से ज्यादा रिफ्यूज हो जाएगा। कितना नुकसान होगा? तुम्हारे सपने जिंदा रहेंगे, सपनों को मरने मत देना। SX1 Visa सिर्फ उन लोगों के लिए है जो नौकरी करते हैं, जिनकी तनख्वाह उनके अकाउंट में आती है। आपको पांच से सात लाख रुपया बैंक बैलेंस दिखाना है, आपके पास बैचलर डिग्री हो, अगर आप शादीशुदा हैं तो चांसेस आर वेरी हाई. अगर आप पांच साल से किसी जगह पे काम कर रहे हैं और रेगुलर सैलरी है, आप पांच साल की बैंक स्टेटमेंट निकाल के दीजिए जिसमें आपके अकाउंट में सैलरी आती है, ये वीजा रिफ्यूज नहीं होगा। बाकी जो आपके भाग्य में है, मेरा काम आपको मोटिवेट करके अप्लाई कराना है। राहुल जी पूछते हैं छह महीने के बाद अर्न करके दे दूंगा, तो ना देना राहुल। अगर तुम्हें लगता है अगर तुम छह महीने पैसे नहीं कमा पाए, मत देना मुझे, बिना पैसों के अप्लाई कर लो। मेरे टीम मेंबर इस टाइम मेरे साथ हैं, जो भी लोग अभी हमारे साथ जुड़े हुए हैं, आप सबको विनती है आप अपनी डिटेल हमें एक ईमेल आईडी पे भेज दीजिए, I at the rate Vinay Hari dot com. अगर आप कल सुबह अपना SX1 Visa अप्लाई कराना चाहते हैं, आप अभी अपना सीवी, अपना फोन नंबर, अपनी सारी बातचीत लिख के एक ईमेल आईडी ले दे रहा हूं, I at the rate Vinay Hari dot com. Vinay Hari के स्पेलिंग लिखेंगे V I N A Y H A R I dot com. इस ईमेल आईडी पर अपनी सारी डिटेल भेज दो। कल सुबह मेरे टीम मेंबर आपको फ़ोन करके बुलाएँगे, आपको समझाएँगे, आपकी मेरे साथ वीडियो पे बात कराएँगे, फ़ोन पे बात कराएँगे। यदि आपको अच्छा लगेगा अप्लाई कर लेना। मेरी कोशिश है कि मैं किसी गरीब के काम ज़रूर आ जाऊँ। पच्चीस पचास लाख रुपया होता तो आपको कोई भी भेज देता। चाहते हैं जाना, अभी हमें ईमेल करें, कल सुबह टीम मेंबर आपसे बात करेंगे। बैंकिंग कितनी पुरानी होनी चाहिए? सुबह डाल दो यार पैसे, पाँच से सात लाख रुपए शो करना है, कल नहीं डाल के दे देना। सिर्फ अगर सैलरी कैश मिलती है मैं फिर मैं फाइल नहीं लगाऊँगा तुम्हारी। गौरव शर्मा जी लिखते हैं मैं ओमान में हूँ। बहुत सारे लोग ओमान से, मस्कट से, सऊदीया से, दुबई, अबू धाबी, शारजा से हमारे साथ जुड़ते हैं हर रोज। साधारण सा फार्मूला है, I at the rate Vinay Hari dot com पे अपना सीवी और अपने दस्तावेज भेज दीजिए। आपके साथ जो भी पैसे तय होंगे उसका लीगल कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा आपको। आप अपने किसी भाई बहन को हमारे Chandigarh ऑफिस भेज दीजिए, वहाँ पे आके कॉन्ट्रैक्ट साइन कर जाए। जब आपका वीज़ा लग जाएगा हमारे खाते में पैसे डाल देना या हमारे ऑफिस में आके पैसे दे जाना। एक बेहतर ज़िंदगी की शुरुआत करना चाहते हैं, चार पाँच लाख रुपया कुछ भी नहीं होता, पैसे वीज़ा के बाद लूँगा। जिनके पास नहीं है वो छः महीने बाद दे देना जाके। आओ अप्लाई करें, तुम जीतोगे तो हम जीतेंगे। हमारे काम से लोगों की ज़िंदगियां बनती हैं, लोगों को रोजगार मिलता है। ये काम मुझे मेरे भगवान ने सौंपा है और मैं निरंतर प्रयास करता हूँ कि अगर मुझे कोई काम आता है तो मेरे काम से किसी की ज़िंदगी बनती है तो ज़रूर बनाई जाए। जितने भी लोग मेरे साथ जुड़े हुए हैं, आप अभी मुझे I at the rate Vinay Hari dot com पर मेल कर दीजिए या क्यू एंड ए सेक्शन के अंदर अपनी क्वेरी छोड़ दीजिए। अभी मेरे साथी आपके साथ बात करेंगे। विशाल सर, आप एक एक करके क्वेरी ले लो सबकी।
Sir good evening everyone. Q and A section में अपने फ़ोन नंबर और क्वेरी डालें। अभी मैं जूम सेशन एंड नहीं कर रहा, जूम सेशन मेरा ऑन है और आप लोग इसमें अपने टेलीफोन नंबर्स ज़रूर एक बार छोड़ें जिससे हम आपसे कांटेक्ट कर पाएँ तुरंत। Thank you very much.
संजीव सर, आपसे मैं अभी बात करूँगा, थोड़ी देर में कॉल बैक करता हूँ आपको संजीव जी। मेल आईडी एक बार दोबारा बता रहा हूँ आपको, I at the rate Vinay Hari dot com. इस मेल आईडी पे कृपया अपने सारे क्रेडेंशियल्स छोड़ दीजिए, क्वालिफिकेशन के कोई आइल्स का स्कोर है, टीआरएफ है, उसे छोड़ दीजिए और स्कैन कॉपी अपनी पासपोर्ट से डाल दीजिए। कल मॉर्निंग मैं और मेरी टीम आपसे दोबारा कॉन्टेक्ट कर लेंगे और अपनी अगर क्वेरी भी है तो उसे भी आप उसी पे लिख सकते हैं। हम कोशिश करेंगे पहले उसे रिजॉल्व करा के आपका केस आगे प्रोसेस में चालू करें। गौरव शर्मा जी, आपका नंबर आ गया, ये व्हाट्सएप नंबर है जो आपने शेयर किया है। जी पटेल साहब, आप एस एक्स वन के लिए हमारे बड़ौदा ऑफिस में भी जा सकते हैं। आपने लिखा है can I visit Baroda office for S X one visa process? Yes, आप वहाँ जाकर भी मुलाकात कर सकते हैं हमारे बड़ौदा ऑफिस। सेशन एंड करने से पहले एक बार मैं दोबारा ईमेल आईडी बता रहा हूँ सर आपको, I at the rate Vinay Hari dot com, I at the rate Vinay Hari dot com. इस पर आप अपने सारे documents स्कैन कॉपी ड्रॉप कर दीजिए और मेल की मार्किंग कर दीजिए। हम आपके मेल कल ही कल में पढ़ के आपको रिवर्ट कर देंगे morning eleven o'clock. Thank you very much. I will be on air for another two minutes. After that मैं अपना जूम सेशन क्लोज कर दूंगा।
गौरव जी, आपने दुबई वाली ईमेल आईडी पे डाला है, एक बार आप आई वाली पे और कर दीजिए। Dubai at the rate Vinay Hari dot com पे डाला हुआ है, कृपया आप एक बार I at the rate Vinay Hari dot com पे दोबारा से डाल दीजिए प्लीज।